जय हिंद प्यारे साथियों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं यूपी पुलिस कांस्टेबल की बम्पर वैकेंसी के बारे में। तो आप सभी को बता दें कि कुल मिलाकर पचास हजार तीन सौ इक्यावन पदों पर यह भर्ती होने वाली है, जिसमें आपके सिविल पुलिस और पीएसी के पद शामिल रहेंगे। तो पूरी इंफॉर्मेशन इस वीडियो में आप सभी को मिलने वाली है। दो हज़ार तेईस के लिए बम्पर वैकेंसी रहने वाली है। इसके लिए एज क्राइटेरिया क्या चाहिए, क्वालिफिकेशन क्या होनी चाहिए, कितनी रनिंग होती है, कितनी हाइट होनी चाहिए, हर एक चीज के बारे में इस वीडियो में आप सभी को पूरी इंफॉर्मेशन मिल जाएगी। क्योंकि आप सभी को बता दें कि ऑफिशियली यहाँ पे भर्ती बोर्ड के द्वारा भी स्टेटमेंट दिया गया, साथ ही में यूपी गवर्नमेंट के द्वारा भी ये इंफॉर्मेशन दे दी गई है। तो आप सभी को हर एक जानकारी क्लियर हो जाएगी। तो अगर आप यूपी पुलिस कांस्टेबल की भर्ती का वेट कर रहे हैं तो इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाली हर एक अपडेट का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलता रहे। आगे बढ़ते हैं और आप सभी को पूरी इंफॉर्मेशन देते हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आप सभी को मैं ऑफिशियल एक अपडेट दिखा देता हूं जिससे कि आप सभी को सारी चीजें क्लियर हो जाएं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, यहाँ पे गवर्नमेंट ऑफ यूपी की तरफ से भी ये ट्वीट करके इंफॉर्मेशन दे दी गई है, जिसमें अगर आप देखेंगे तो ये नोटिफिकेशन जो आप सभी को सभी जगह देखने के लिए मिल रहा है, जिसमें बावन हजार छह सौ निन्यानवे सिपाहियों की होगी सीधी भर्ती। यूपी पुलिस के इतिहास में सबसे बड़ी भर्ती, क्योंकि इससे पहले उनचास हजार पांच सौ अड़सठ पदों पर अब तक की सबसे बड़ी भर्ती हुई थी दो हज़ार अठारह में। इसके बाद यहाँ पे पचास हजार तीन सौ इक्यावन पदों पर ये अब तक की सबसे बड़ी भर्ती हो जाएगी। तो यहाँ पे अब आप सभी को पूरी इंफॉर्मेशन देंगे कि इसके लिए क्वालिफिकेशन क्राइटेरिया, एज क्राइटेरिया वगैरह क्या होना चाहिए। तो यहाँ पे सबसे पहले आगे बढ़ते हैं नंबर ऑफ वैकेंसी की तरफ। तो देखिए नंबर ऑफ वैकेंसी और डिपार्टमेंट को हम छोड़ेंगे, मेनली यहाँ पे बात करेंगे कि आपकी जो सिविल पुलिस में वैकेंसी रहेंगी वो रहेंगी इकतालीस हजार आठ सौ ग्यारह। अगर बात करें पीएसी की तो पीएसी में पदों की संख्या रहनी है आठ हजार पांच सौ चालीस, यानी कि कुल मिला के पचास हजार तीन सौ इक्यावन पदों पर एक ही नोटिफिकेशन जारी होगा, जिसमें ये सभी वैकेंसी आपकी शामिल रहेंगी। हो सकता है कि अगर फायर की वैकेंसी शामिल इसमें हो सकती है, लेकिन अगर फायर की नहीं होती है तब भी यहाँ पे पचास हजार तीन सौ इक्यावन पदों पर यह भर्ती होगी। अब दूसरी बात आती है तो देखिए ये वैकेंसी मेल एंड फीमेल दोनों कैंडिडेट के लिए होती है, तो महिला पुरुष दोनों कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। बहुत सारे कैंडिडेट का सबसे पहला सवाल ये भी आता है कि अदर स्टेट के कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं या नहीं कर सकते। बिल्कुल कर सकते हैं, ऑल इंडिया कैंडिडेट इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। फाइव परसेंट का रिजर्वेशन कोटा होता है, साथ ही में यहाँ पे अनरिजर्व कैटेगरी में ट्रीट किया जाता है अगर आप यूपी के अलावा अन्य किसी राज्य से यहाँ पे फॉर्म अप्लाई करते हैं तो, लेकिन आप अप्लाई कर सकते हैं, इसके लिए कोई दिक्कत नहीं है। आगे बढ़ते हैं, आगे बात आती है क्वालिफिकेशन की। तो केवल यहाँ पे ट्वेल्थ पास होने चाहिए। आपने किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से ट्वेल्थ पास कर रखा है तो आप इस वैकेंसी के लिए एलिजिबल हैं और फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। अब बात आती है यहाँ पे आपकी हाइट की, तो यहाँ पे हाइट वगैरह देख लेते हैं और एज देख लेते हैं सबसे पहले। तो सबसे पहले जो बात करेंगे यहाँ पे एज की कि एज कितनी होनी चाहिए। अगर आप मेल कैंडिडेट हैं तो मेल कैंडिडेट में ईडब्ल्यूएस जनरल कैटेगरी की अगर बात करें तो 18 से 22 साल यहाँ पे एज क्राइटेरिया मांगा जाता है। एज रिलैक्सेशन को लेके भी बात कर लेंगे, पर एज पर नोटिफिकेशन जो पहले चीजें होती है वो यहाँ पे समझ लेते हैं। फिर बात आती है एससी और एसटी की और ओबीसी की, तो बाकी की जितनी वो रिजर्व कैटेगरी है उन सभी के लिए मेल कैंडिडेट के लिए अट्ठारह से सत्ताईस साल यहाँ पे उम्र होती है। यानी कि रिजर्व कैटेगरी को चाहे आप ओबीसी से बिलोंग करें, चाहे एससी से बिलोंग करें या फिर एसटी से, आपको पांच साल की उम्र सीमा में छूट मिलेगी। अगर आप फीमेल कैंडिडेट हैं यानी कि महिला अभ्यर्थियों को अनरिजर्व कैटेगरी और ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में 18 से 25 साल और बाकी की जितनी रिजर्व कैटेगरी होंगी उसमें 18 से 30 साल यहाँ पे उम्र सीमा रखी जाती है। अगर बात कर लें कि यहाँ पे आपकी उम्र की गणना कब से की जाएगी, तो आप सभी को बता देंगे, देखिए उत्तर प्रदेश जो आपका एक भर्ती नियमावली जो होती है, भर्ती नियमावली के तहत जिस वर्ष भर्ती होगी, जिस वर्ष विज्ञापन इसका जारी होगा, उस वर्ष के फर्स्ट जुलाई से आपकी उम्र सीमा काउंट की जाती है। तो 2023 में भर्ती हो रही है तो 2023 की भर्ती फर्स्ट जुलाई 2023 से आपकी काउंट की जाएगी। बाकी का उम्मीद ये है कि यहाँ पे दो से तीन साल का आपको एज रिलैक्सेशन मिल सकता है। तो बाकी का एज रिलैक्सेशन देखिए अलग चीज है, जब आपका एज रिलैक्सेशन मिल जाएगा तब आप इसे ऐड कर सकते हैं, बट अभी आपका जो क्राइटेरिया है वो यही क्राइटेरिया है। बाकी का पूरी उम्मीद है कि यहाँ पे दो से तीन साल की आपको उम्र सीमा में छूट मिलेगी, तो एडिशनल आप इसे ऐड कर सकते हैं। अगर आगे बढ़े तो देखिए सिलेक्शन प्रोसेस में सबसे पहला होता है आपका रिटन एग्जामिनेशन, नंबर सेकंड पे होता है आपका डीवीपीएसटी। जो कैंडिडेट रिटन एग्जामिनेशन में क्वालिफाई हो जाते हैं फिक्स बुलाए जाते हैं कि यहाँ पे डीवीपीएसटी के लिए कितने कैंडिडेट बुलाए जा रहे हैं। हो सकता है कि ढाई गुना बुलाए, हो सकता है चार गुना बुलाए, ये फिक्स क्राइटेरिया होता है। ये नोटिफिकेशन में ही आपका क्लियर हो जाएगा कि कितने कैंडिडेट को यहाँ पे बुलाया जाएगा। नंबर ऑफ वैकेंसी के रिटन एग्जामिनेशन में ढाई गुना या चार गुना या तीन गुना, जितना भर्ती बोर्ड चाहे उसके हिसाब से यहाँ पे पास करता है। फिर होता है आपका डीवीपीएसटी, जिसमें आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन और नाप तोल आपकी होती है, ये दोनों चीजें एक साथ हो जाती हैं। और जो बच्चे डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन एंड पीएसटी में पास हो जाते हैं फिर उनका होता है पीएटी पीईटी यानी कि दौड़। और इसके बाद आपकी आती है फाइनल मेरिट लिस्ट, और मेरिट लिस्ट आने के बाद आपका होता है मेडिकल, और जो बच्चे मेडिकल में पास हो जाते हैं वो सभी बच्चे ज्वाइन कर लेते हैं। यानी कि मेडिकल के लिए जितनी वैकेंसी होती है उतने ही कैंडिडेट को पास किया जाता है। यहाँ पे पहले मेरिट लगती है और फिर आपका मेडिकल होता है। ये प्रोसेस भी आपको समझ लेना है। अब आगे बढ़े तो सबसे पहला जो फेज है वो है आपका एग्जामिनेशन। तो रिटन एग्जामिनेशन के सिलेबस के बारे में यहाँ पे बात कर लेते हैं। तो देखिए टोटल आपका इस तरीके से चार सेक्शन में आपका पेपर डिवाइड होता है। जनरल नॉलेज जिसमें 38 क्वेश्चन होते हैं, 76 आपके मार्क्स हो गए। फिर आपका जनरल Hindi, सामान्य Hindi 37 क्वेश्चन 74 मार्क्स। फिर आपका न्यूमेरिकल एंड मेंटल एबिलिटी जो कि 38 क्वेश्चन आते हैं, 76 मार्क्स। और मेंटल एप्टीट्यूड रीजनिंग एबिलिटी ये आपका 37 क्वेश्चन और 74 मार्क्स। यानी कि हर एक क्वेश्चन के लिए दो नंबर आपको दिए जाते हैं। टोटल नंबर ऑफ क्वेश्चन होते हैं 150, जिसके लिए 300 नंबर आप सभी को दिए जाते हैं। दो घंटे का आपका पेपर होता है, टू आवर्स में आपको अपना पेपर कंप्लीट करना है। साथ ही में यहाँ पे 0.25 की आपकी नेगेटिव मार्किंग भी होती है, सॉरी 0.25 की नहीं रहेगी, यहाँ पे आपकी रहेगी 0.50, यानी कि वन बाय फोर की आपकी नेगेटिव मार्किंग रहेगी। तो ये भी आपको अपने दिमाग में लेके चलना है कि वन बाय फोर की यहाँ पे नेगेटिव मार्किंग है, यानी कि हर एक गलत उत्तर के लिए जीरो दशमलव पांच जीरो नंबर आपके काट लिए जाएंगे। ये हो गया आपका सिलेबस। साथ ही में आप सभी को बता जो बच्चे यूपी पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं उन्हें बेस्ट बुक मिल जाती है यहाँ पे चक्षु पब्लिकेशन की, जो कि आपके लेटेस्ट एग्जाम पैटर्न पे आधारित रहेगी। आपको इस बुक में पांच सॉल्व पेपर मिल जाएंगे, जिसमें आपको प्रीवियस ईयर के पेपर मिल जाएंगे। साथ ही में तीन हजार प्लस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं। सब्जेक्ट वाइज आप सभी को पूरी डिटेल दी गई है। तो आप इस बुक को ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों तरीके से परचेज कर सकते हैं। साथ ही में इनकी कंप्लीट गाइड बुक और प्रैक्टिस सेट दोनों आप सभी को मिल जाते हैं। लिंक आपको वीडियो को डिस्क्रिप्शन में दिया गया है, वहां से जाके आप बुक को परचेस कर सकते हैं और अपनी तैयारी को बेहतर बना सकते हैं। अब रिटन एग्जामिनेशन के बाद जो सेकंड चीज आती है वो आती है आपका पीएसटी एंड डीवी। अब देखिए डीवी जो होता है डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन है, सभी डॉक्यूमेंट्स आपके चेक किए जाते हैं जितने डॉक्यूमेंट्स आपने लगाए। फिर इसके अलावा होता है पीएसटी, यानी कि आपकी नापतोल। तो मेल कैंडिडेट के लिए जो हाइट होनी चाहिए एक सौ अड़सठ सेंटीमीटर होनी चाहिए। आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करें सिवाय एसटी को छोड़कर। अगर आप एसटी से बिलोंग करेंगे तो आपकी लंबाई होनी चाहिए 160 सेंटीमीटर। अगर आप महिला अभ्यर्थी हैं तो महिला अभ्यर्थियों के लिए एक सौ बावन सेंटीमीटर सभी कैटेगरी के लिए, बाकी का एसटी कैटेगरी के लिए एक सौ सैंतालीस सेंटीमीटर यहाँ पे लंबाई होनी चाहिए। बाकी का यहाँ पे हाइट के अकॉर्डिंग यहाँ पे वेट मांगा जाता है, मिनिमम 40 किलो आपका वजन होना चाहिए 40 केजी फीमेल कैंडिडेट के लिए। बाकी का मेल कैंडिडेट के लिए अगर सीना की बात करें तो नॉर्मल सभी कैंडिडेट के लिए चाहिए उन्यासी से चौरासी सेंटीमीटर, पांच सेंटीमीटर का फुलाव है 79 से 84। अगर आप एसटी कैटेगरी से हैं तो 77 से लेके 82 आपका होना चाहिए, पांच सेंटीमीटर का फुलाव यहां पर भी कंपलसरी मांगा जाता है। आगे बढ़ते हैं तो आगे फिर बात आती है पीटी, यानी कि आपकी यहाँ पे केवल और केवल आपकी रनिंग होती है, कोई हाई जंप नहीं है, कोई लॉन्ग जंप नहीं है, कोई गोला फेंक नहीं है, कुछ नहीं है, केवल दौड़ होती है। अब दौड़ की अगर बात करें तो यहाँ पे मेल कैंडिडेट को 4.8 किलोमीटर की रनिंग कंप्लीट करनी होती है 25 मिनट में, जो कि क्वालिफाइंग है, कोई नंबर आपको नहीं मिलेंगे, केवल रिटन एग्जामिनेशन के बेसिस पे आपकी फाइनल मेरिट लिस्ट बनती है। फीमेल कैंडिडेट की बात करें तो 2.4 किलोमीटर की रनिंग 14 मिनट में कंप्लीट होती है, क्वालिफाइंग नेचर की होती है। और गोल चक्कर में आपको दौड़ाया जाता है, यानी कि ग्राउंड में दौड़ाया जाता है, आपके पैर में चिप लगा के दौड़ाया जाता है। अभी ये हो गया आपका पीटी। फिर आपका होता है मेडिकल, क्योंकि फाइनल मेरिट लिस्ट आने के बाद सबसे लास्ट प्रोसेस है आपका मेडिकल। मेडिकल में जो भी बच्चे क्वालिफाई होंगे वो सभी बच्चे ट्रेनिंग के लिए चले जाते हैं। ऐसा नहीं है कि इसके बाद कोई मेरिट लगे, यानी कि अगर आप फिजिकल अगर आपने पास कर लिया और उसके बाद आपकी मेरिट लिस्ट लग गई और आप मेडिकल के लिए क्वालिफाई हैं तो आप ये समझो कि आप फाइनल आपका हो गया। फिर इसके अलावा बात आती है फीस की, तो आप किसी भी कैटेगरी से बिलोंग करें, सभी कैंडिडेट को यहाँ पे चार सौ रुपये एप्लीकेशन फीस पे करनी होगी, चाहे रिजर्व कैटेगरी से बिलोंग करें या अनरिजर्व कैटेगरी से या अन्य राज्य से, सभी के लिए सभी समान है, चार सौ रुपये यहाँ पे फीस पे करनी है for all candidate. Number of vacancy मैंने आप सभी को बता दिया। बात आती है कि यहाँ पे कब से इसके लिए फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं, तो आप सभी को बता दें कि देखिए भर्ती बोर्ड की तरफ से यहाँ पे जो चीजें क्लियर की गई हैं वो क्लियर की गई है कि तीन महीने के अंदर, थ्री मंथ के अंदर आपकी जो वैकेंसी होंगी वो रिलीज हो जाएंगी। तो आप सभी को इसके लिए तैयार रहना है। मैक्सिमम आपको तीन मंथ का समय यहाँ पे मिल रहा है, ये आपका तैयारी का समय है, क्योंकि जब आपका नोटिफिकेशन आ जाता है तो इसके बाद आप ये समझो कि पचास से साठ दिन के अंदर ही आपका एग्जामिनेशन कंडक्ट हो जाता है। तो अभी आपको जो समय मिल रहा है इस समय को यूटिलाइज करो और अपनी तैयारी करो। जो भी बच्चे सीरियस हैं वो अपनी तैयारी में जुट जाएं, क्योंकि आपको सिर्फ और सिर्फ यही समय मिल रहा है। अगर आप इंतजार कर रहे हैं कि आपके फॉर्म आ जाएं और उसके बाद आप अपनी तैयारी शुरू करेंगे तो आपके पास सफिशिएंट समय जो टाइम रहेगा वो बिल्कुल नहीं रहेगा। तो अभी अपनी तैयारी में जुट जाइए। उम्मीद कर रहा हूँ कि पूरी जानकारी आप सभी को मिल गई होगी। तो पूरी इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो प्लीज वीडियो को लाइक शेयर करके चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन पर प्रेस कर लें ताकि फ्यूचर में आने वाले अपडेट के नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिलते रहें। मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में। So thank you for watching. जय हिंद, जय भारत।